समाजवादी किले के युवराज की किस्मत तब चमकी जब कैमूर के हॉट POLITICAL सीट रामगढ़ के विधायक सुधाकर सिंह अपने पहले कार्यकाल में KRISHIMANTRI बन गए। तब यह तय हो गया कि अब खेती के पिच पर पिता जगदानंद सिंह के बाद सुधाकर सिंह ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे। पिता ने लालू और राबड़ी सरकार में लंबे समय तक खेतों की सिंचाई की कमान संभाली थी। अब KRISHIMANTRI का दायित्व मिलने के बाद बेटे का फोकस किसानों की खुशहाली पर होगा। इस काम में संसदीय राजनीति में पिता के लंबे अनुभव का लाभ भी सुधाकर सिंह को मिलेगा, ऐसी भी कयास लगाई गई। राजनीति के लिहाज से भी सहुका घराने का मिजाज खेती किसानी का काम कर रहा है। जाहिर है कि पसंद का मंत्रालय मिलने से काम भी चौकस होगा। सुधाकर ने मंत्री पद की शपथ ली तो जिले की प्रगति की गति की रफ्तार पकड़ने की उम्मीद बलवती हो गई। वैसे भी राजनीति में योग्यता के साथ विरासत की सियासत के बड़े मायने होते हैं। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने लालू राबड़ी सरकार में कैमूर के विकास को नया आयाम दिया। अब सुधाकर पार्टी सुप्रीमो और डिप्टी सीएम तेजस्वी की पसंद बनकर विकास को अंजाम देने में जुटेंगे, ऐसी भी उम्मीदें लगाई गई। गौरतलब है कि जब NITISHKUMAR का BIHAR भाजपा से ब्रेकअप हुआ और सरकार बनाने के लिए राजद से पिंगे बढ़ी, तब सूबे में सुलगते सियासी पारा के साथ सुधाकर के मंत्री बनने की चर्चाएं जोर पकड़ ली। राबड़ी आवास पर डिप्टी सीएम तेजस्वी के कोर कमेटी की बैठक में मंत्री पद मिलने पर मुहर लग गई थी। रामगढ़ विधायक सुधाकर सिंह का कैरियर बेहद दिलचस्प रहा है। BUSINESSMAN से विधायक और मंत्री बनने तक के सफर में काफी उतार चढ़ाव देखा। साल उन्नीस सौ पंचानवे में दिल्ली विश्वविद्यालय से स्नातक करने के बाद शुरू में झुकाव नौकरी की ओर हुआ, लेकिन जिंदगी में अचानक मोड़ बदल लिया और उन्होंने गांव का रुख किया। राइस मिल के व्यवसाय से जुड़ गए। पल्सर बाइक से गांव-गांव घूमकर किसानों से धान की खरीद शुरू की। सफलता कदम चूमती गई और युवा उद्यमियों की टीम बनती चली गई। इसी क्रम में सुधाकर BIHAR राइस मिलर संघ के अध्यक्ष भी रहे। इस दौरान जगदानंद सिंह के बेटे होने की वजह से विरोधियों के निशाने पर भी रहे। इसी दौर में सुधाकर ने राजनीति में दाव आजमाना शुरू कर दिया। साल 2010 के विधानसभा चुनाव में BJP के टिकट पर चुनाव लड़े और हार गए। कुछ दिनों बाद BJP से नाता टूटा तो सुधाकर RJD में सक्रिय हो गए, जमीन पर काम करने लगे। साल 2020 में राजद सुप्रीमो का आशीर्वाद मिला तो विधानसभा चुनाव भी लड़े। कांटे के मुकाबले में किस्मत ने साथ दिया और सुधाकर महज एक मतों से चुनाव जीत गए। विधायक बनने के 21 माह बाद BIHAR कैबिनेट में मंत्री बन गए। नीतीश तेजस्वी सरकार में कृषि मंत्री बने सुधाकर सिंह शपथ लेने से पहले मां का आशीर्वाद लिए थे। इस दौरान हर बार की तरह मां विमला देवी ने बेटे को समर्पण के साथ सेवा का पाठ भी पढ़ाया था। मंत्री पद की शपथ लेने के लिए राजभवन जाने से पहले विधायक ने मां के पांव छूकर प्रणाम किए तो गदगद मां ने उन्हें गले लगा लिया। फिर कहा, जनता की सेवा में रमकर जीवन खपाने वाले का सितारा सदा बुलंद रहता है। विधायक की मां का आशीर्वाद लेने का तस्वीर भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ था। समर्थक मां की महिमा और गरिमा के बारे में तरह तरह के कैप्शन के साथ सोशल मीडिया पर पोस्ट भी शेयर किए थे। अगर बात तात्कालिक दौर की करते हैं तो कृषि मंत्री ने अब ISTIFA दे दिया है, जिसके बाद से बयानबाजी का सिलसिला भी शुरू हो गया है। वहीं पिता जगदानंद सिंह ने कहा है कि झगड़ा बढ़ने से बेहतर था ISTIFA. अब इस झगड़ा का क्या मतलब है, यह अभी तक पहेली बनी हुई है।
जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials.